नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। कि जैसा कि आपको पता है कि हम लोग बिहार स्पेशल पढ़ रहे हैं और बिहार स्पेशल के अंतर्गत हम लोग इस समय जो पढ़ रहे थे वो बिहार का प्राचीन इतिहास पढ़ रहे थे। इसके अंतर्गत हम लोग मगध साम्राज्य का उदय पढ़ रहे थे और उसमें जो है हम लोग सबसे पहला वंश जो मगध उदय के बारे में पढ़े थे वो पढ़े थे हर्यक वंश। हर्यक वंश के शासक जो है बिंबिसार को हम लोग पढ़ चुके थे। बिंबिसार को ही मारकर उनका पुत्र जो है अजातशत्रु राजा बना था। ठीक है, अजातशत्रु जो है वो किसका किसका पुत्र था? तो बिंबिसार, बिंबिसार और राजा चेटक की पुत्री थी जिनका नाम था चेलन्ना, चेलन्ना। ठीक है, इन दोनों से उत्पन्न हुआ था अजातशत्रु, अजातशत्रु। ठीक है, अजातशत्रु। ठीक है, तो किसका था राजा, आ, क्या नाम है, आ, राजा बिंबिसार और आ, जो है चेलना, या जिनको वैदेही भी हम लोग कहते थे, या चेटक की पुत्री जो थी उन्हीं का। अच्छा, ये चेटक कहाँ के राजा थे? ये वैशाली के उस समय राजा थे और उनकी पुत्री थी जो है चेलन्ना, उन्हीं के पुत्र थे अजातशत्रु। ठीक है, तो क्या हुआ कि ये अपने पिता को मारकर राजगद्दी पे बैठे थे। कौन? अजातशत्रु। ठीक है, तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं। तो आज हम लोग पढ़े हैं इनके जो अन्य नाम थे वो थे कुड़ीक या वैदेही पुत्र। वैदेही पुत्र क्योंकि वैदेही इनकी माता थी और उन्हीं से जन्मे हुए थे। वैदेही इनकी माता को कहा जाता था, उन्हीं के पुत्र थे ये। इनका रा, राज्याभिषेक के पहले की बात किया जा रहा है कि राज्याभिषेक के जो है पहले ये जो थे वो थे चंपा के उपराजा थे। ठीक है, और राज्यपाल कह सकते हैं। ठीक है, चंपा के जो है वो राज्यपाल थे। आगे देखते हैं इनकी जो पत्नी थी वो इनकी दो पत्नियां थी। ठीक है, कौन कौन दो पत्नियां थी? वो थी बजीरा जो प्रसन्न प्रसन्नजीत की प्रसन्नजीत की पुत्री थी और विद्यावती। ठीक है, ये दोनों उनकी पत्नियां थीं। आगे देखते हैं, कह रहा है इनके जो धर्म था वो ये बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। ठीक है, और प्रथम बौद्ध संगत का आयोजन इन्होंने किया था। अच्छा, बौद्ध संगत का आयोजन जो है, बौद्ध संगत की टोटल चार आयोजन हुआ था जिसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। सबसे पहले जो हुआ था वो हुआ था कहाँ पे? राजगृह में, राजगृह, उसके बाद वैशाली। अभी याद करने का आपको तरीका बता रहे हैं, वैशाली, और उसके बाद जो है राजगृह, वैशाली, आ, उसके बाद पाटलिपुत्रा।
और चौथा जो हुआ था कुंडलवन में हुआ था। तो कैसे पढ़ोगे? राज ने वैशाली को पटाया, ठीक है, और उसके बाद कुंडलवन कश्मीर ले गया घुमाने, ठीक है। जैसे भी याद करना चाहो, गलत तरीका है मैं जान रहा हूँ, लेकिन याद करने का तरीका तो याद करना ही है, तो ऐसे याद कर सकते हैं। आगे देखते हैं। <clears throat> करा इनका जो प्रमुख विजय था वो था वैशाली, काशी और कोसल, ये तीन जगह इनका, ये तीन जो है इनका प्रमुख विजय था, ठीक है। कह रहा वैशाली पे इनका विजय हुआ था, ठीक है। ये सोलह वर्षीय युद्ध था जो वैशाली का था, तब ये विजय प्राप्त किए थे, ठीक है। कह रहा है महाशिलाकंटक व क्या नाम है, रथमूसल शस्त्र का प्रयोग किए थे यहाँ पे, कहाँ पे? वैशाली विजय में, ठीक है। महाशिला कंटक या रथ मूसल अस्त्र का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? इनके द्वारा, ठीक है, अजातशत्रु के द्वारा। उसके बाद कह रहा अजातशत्रु के कूटनीतिज्ञ जो थे वो कौन थे? वस्तुकार और सुनीत, वसकार और सुनीत, वसकार और सुनीत, ठीक है। कौन थे? इनके कूटनीतिज्ञ थे जो युद्ध में कूटनीति का काम करते थे। और कह रहा है मखली पुत्र गोसाल की मृत्यु, ठीक है, ये मखली पुत्र गोसाल की जो है इस युद्ध में जो है मृत्यु हो गई थी। कब? जब ये क्या कर रहे थे, वैशाली पर विजय कर रहे थे, या विजय का जो है जब युद्ध कर रहे थे विजय के लिए। चलिए हम लोग उदयन के बारे में पढ़ते हैं। इन्होंने जो है 460 से 444 बीसी तक राज किया। ये किसके पुत्र थे? ये अजातशत्रु और इनकी जो ये पत्नी थी अजातशत्रु की पद्मावती, इन्हीं दोनों से जन्मे हुए पुत्र थे, ठीक है। इनका जो राज्याभिषेक हुआ उसके पहले जो है, जब इनका राज्याभिषेक हुआ उसके पहले जो चंपा के राजा थे, उपराजा थे चंपा के, और चंपा के इनके जो बाप थे वो भी मतलब राजा बनने के बाद, मतलब पहले जो है जब इन्होंने बिंबिसार को मारा उसके पहले जो है ये ये भी चंपा के उपराजा थे, और इन्होंने भी ये चंपा के उपराजा थे उदयन, और इन्होंने भी अपने बाप को मार करके जो है 460 बीसी में राजा बने थे। ये जैन धर्म के अनुयायी थे, जबकि इनके बाप या इनके पापा जो थे या पिता इनके जो है अजातशत्रु, वो किसके थे? वो थे बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, ठीक है। आगे देखते हैं, कह रहा है अपने राजधानी को उन्होंने राजगिरी से पाट, अच्छा देखना, उदयन ने पाटलिपुत्रा का स्थापना किया, पाटलिपुत्रा का पाटलिपुत्र का स्थापना किया, और उसके बाद राजगिरी से मगध की राजधानी जो है पाटलिपुत्र ले गए, ठीक है। और कब ले गए ये? चार सौ छप्पन बीसी में, मतलब अपने जब राजा बने थे उसके चौथे वर्ष में। इनके जो उत्तराधिकारी थे वो कौन कौन थे?
वो थे अनिरुद्ध, मुंडक और नागदशक। नागदशक को ही पराजित करके जो है ये हर्यक वंश के अंतिम शासक थे, इन्हों पराजित करके जो है शिशुनाग ने जो है नाग वंश की स्थापना किया। ठीक है, आगे देखते हैं। परीक्षा की दृष्टि से कुछ इंपॉर्टेंट है। कह रहा आर्यभट्ट से संबंधित बिहार का जो नगर है वो पाटलिपुत्र है। ठीक है, यहीं पे आर्यभट्ट जो है जन्म लिए थे, यहीं पे जो है पले बढ़े थे। कह रहा है बैनवार, ठीक है, बैनवार जो है वंश के जो राजा थे शिव सिंह के दरबारी जो कवि थे वो विद्यापति थे। विद्यापति का नाम बहुत आप सुनेंगे। बिहार में पाए गए अशोक के अभिलेखों की लिपि जो है वो ब्राह्मी लिपि है। जितने भी अभिलेख बिहार से पाए गए हैं उन सब की जो लिपि है वो ब्राह्मी लिपि है। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे हम लोग पढ़ेंगे, हमने बताया ना कि जो नागदशक थे उनको पराजित करके जो है शिशुनाग जो है वो राजा बने। अच्छा, राजा बनने से पहले इन्होंने क्या किया था, इन्होंने जनता द्वारा जो है एक इलेक्शन करवाया था कि राजा किसको बनना चाहिए, तो जनता ने इन्हें ही पसंद किया था क्योंकि ये बहुत योग्य शासक थे। तो नंद वंश की जो है इन्होंने स्थापना किया शिशुनाग ने। ठीक है, शिशुनाग वंश की जो है स्थापना किया। ठीक है, और उसके बाद जो है ये राजधानी को अपने जो है पाटलिपुत्रा से फिर से वैशाली शिफ्ट कर दिए। पहले जो है राजगिरी था, फिर राजगिरी से पाटलिपुत्रा आया, फिर पाटलिपुत्रा से ये वैशाली ले गए। ठीक है, कह रहा राज्य अभिषेक के पूर्व जो है ये आत्म अमात्य थे, किसके, नागदशक के, और काशी के उपराजा भी थे। अमात्य माने प्रधानमंत्री होता है, अगर कोई राजा होता है तो उसका पहले प्रधानमंत्री होता था। ठीक है, तो वो कौन थे, ये शिशुनाग थे। किसके, नागदशक के। नागदशक कौन था, ये हर्यक वंश का अंतिम शासक था। कह रहा इनका, कह रहा अवंती विजय के समय अवंती का जो शासक था वो अवंती वर्धन था। इन्होंने तीन बहुत बड़े राज्यों का जो है मगध में विलय किया था, जिससे मगध की सीमा जो है, सीमा का बहुत ज़्यादा विस्तार हुआ। वो कौन कौन सा राज था, अवंती था, वत्स था, कौशल था। ठीक है, इसका मगध में इन्होंने विलय किया था। ठीक है, आगे देखते हैं। आगे है कालाशोक के बारे में पढ़ते हैं। कालाशोक किसका पुत्र था, ये था शिशुनाग का। ठीक है, इसका अन्य नाम जो था वो था काकवर्ण। वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगत की जो है इसने आयोजन इसने करवाया था। ठीक है, किसने, कालाशोक ने। अच्छा, मैंने बताया था कि राज ने वैशाली को पटाया, तो दूसरा जो हुआ था वो वैशाली में हुआ था। किसने किया था, कालाशोक ने। तीसरा जो है वो किसने करवाया था, वो करवाया था जो है आपका अशोक ने। तीसरी बौद्ध संगति जो है वो अशोक ने करवाया था। कहाँ पे, पाटलिपुत्रा में।
आगे देखते हैं, कह रहा है शिशुनाग वंश का अंतिम जो शासक था वो नंदीवर्धन था। इसको पराजित करके नंद वंश की स्थापना जो है महापद्मनंद ने किया था। ठीक है, इसने जो है कालाशोक ने जो है अपनी राजधानी वैशाली से फिर से पटना शिफ्ट किया। अब देखना राजधानी कितनी बार शिफ्ट हो गया। राज्य जो है वो मगध ही है, मगध। ठीक है, पहले राजधानी था राजगिरी, इसके स्थापना के समय राजगिरी। अब जो है उदयन आता है और राजगिरी से जो है पाटलिपुत्रा की स्थापना करता है और राजधानी जो है अपना पाटलिपुत्रा करता है। ठीक है, फिर कौन आता है? फिर आते हैं शिशुनाग वंश के शिशुनाग। इन्होंने राजधानी को अपना वैशाली शिफ्ट किया। ठीक है, फिर जब आते हैं कालाशोक, उनके पुत्र जो है किसके, शिशुनाग के जो पुत्र आते हैं कालाशोक, उन्होंने वैशाली से अपना जो राजधानी है फिर से पाटलिपुत्रा कर दिया। ठीक है, आगे देखते हैं। चलिए हम लोग नंद वंश के बारे में पढ़ते हैं। इसके जो संस्थापक थे वो महापद्मनंद थे और इन्होंने जो है किसको जो है पराजित करके नंद वंश की स्थापना किया था, वो नंदीवर्धन को। ठीक है, आगे देखते हैं। इनकी जो उपाधि थी वो महापाद की थी, महापद्मपति, उग्रसेन, एकराट, भार्गव, सर्वक्षत्रांतक। ठीक है, उसके बाद अपरो परशुराम द्वितीय, परशुराम कालिकांश। इनके जो मंत्री थे वो कौन थे? कल्पक। आगे देखते हैं, कुछ राज्यों पे इन्होंने विजय प्राप्त किया, जो विजय प्राप्त करके जो है इसको जो है कहाँ पे मिला है? मगध में। वो कौन थे? इक्ष्वाकु, पांचाल, काशी, कुरु, कुरसेन, बिहितिहोत्र, बितिहोत्र, कलिंग, है है, ठीक है, अश्मक। इतने राज्य थे जिसको इन्होंने जो है किसमें मिलाया? मगध में। ठीक है, विजय प्राप्त किया इतने राज्यों पे और उसके बाद मगध को जो है विस्तार किया मगध का। आगे देखते हैं, कलिंग से जिनकी मूर्ति उठा लाए कौन? ये आपके पद्मानंद। ये हाथी गुम्फा अभिलेख में इसका उल्लेख मिलता है। अष्टाध्यायी के रचयिता पाणिनि जो है इनके मित्र थे महापद्मनंद के। तो कहता है अगर पाणिनि का शासनकाल पूछता है तो महापद्मनंद का जो शासनकाल था उसी समय इनके इक्विवेलेंट चलता है। ठीक है, आगे देखते हैं, नंदवंश में जो टोटल राजा हुए या कह सकते हैं इसके बाद कुल शासक जो हुए वो टोटल नहीं आ, टोटल नौ शासक हुए। ठीक है, कौन कौन से देखना, उग्रसेन, पंडुगति, उसके बाद गोपी साड़क, पांडुक, भूतपाल, राष्ट्रपाल, कैवर्त, उसके बाद जो है ये तुम्हारे दस सिद्धक, उसके बाद घनानंद हुए। सबसे लास्ट में जो है ये घनानंद हुए। ठीक है, आगे देखते हैं। अब घनानंद के बारे में थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेते हैं।
कह रहा अंतिम शासक जो घनानंद थे, किसके? नंद वंश के, ठीक है, उसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इनका अन्य नाम था वो था अग्रमीज, ठीक है, अग्रसेन, उसके बाद जयतेंद्र मीज, ठीक है। आगे देखते इनके सेनापति जो थे वो भद्रशाल थे, मंत्री जो थे वो सकटाल, राक्षस और श्रीयक, ये इनके मंत्री थे। सिकंदर का समकालीन जो है ये थे धनानंद जो है ये सिकंदर के समकालीन थे। कह रहा चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा पराजित किए गए। चंद्रगुप्त मौर्य ने घनानंद को पराजित किया। घनानंद ने जो है वो जो है चाणक्य को जो है चाणक्य की बेइज्जती कर दिया था। चाणक्य को अपने जो है यहाँ से निकाल दिया था। चाणक्य ने फिर जा करके चंद्रगुप्त मौर्य को जो है राजा बनाने के लिए बहुत से प्रयास किया और फिर चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता से चाणक्य ने घनानंद को पराजित किया। फिर चाणक्य ने जो है अपना राजा ना बन करके चंद्रगुप्त मौर्य को जो है उस समय राजा बनाया मगध का, ठीक है। कह रहा अत्यंत धन लोभी शासक था ये, कौन? घनानंद। नंदों के कुछ महत्वपूर्ण तथ्य है उसको हम लोग देख लेते हैं। मगध का जो सबसे पहला निम्न वर्गीय वंश था वो कौन सा था? नंद वंश। कलिंग जो वर्तमान का जो आपका उड़ीसा है वही प्राचीन का कलिंग था। वहाँ पे सिंचाई का व्यवस्था इन्होंने करवाया था। जैन धर्म के अनुयायी थे, इनके पास अतुल्य संपत्ति था। और इसका उल्लेख कौन किया? मामल मामल नूर ने किया है, ठीक है। आगे देखते हैं, इन्होंने नाप तोड़ की एक नई प्रणाली शुरू किया जिसका नाम था नंदोपक्र मणि मनीन, ठीक है, ये इन्होंने प्रारंभ किया। अब आगे हम लोग देखेंगे मौर्य वंश, ठीक है, मौर्य वंश, लेकिन ये आज हम लोग नहीं देखेंगे, नहीं वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ये हम लोग कल देखेंगे। धन्यवाद।